राजस्थान में सर्दी का प्रकोप बढ़ने से कई हिस्सों में जनजीवन प्रभावित होने लगा है। प्रदेश में सर्दी का सितम जारी है और तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। गुरुवार को माउंट आबू में न्यूनतम तापमान तीन डिग्री दर्ज किया गया, जो कि सामान्य से काफी कम है। बीकानेर में भी सर्दी का असर काफी होने लगा है और न्यूनतम तापमान 16 डिग्री दर्ज किया गया है। सीकर में भी न्यूनतम तापमान 11.5 डिग्री दर्ज किया गया है। माउंट आबू में सर्दी का सितम जारी है। माउंट आबू के तापमान में एक डिग्री गिरावट दर्ज की गई है और सर्दी का सितम जारी है। गुरुवार को न्यूनतम तापमान तीन डिग्री पर पहुंच गया, इससे ठिठुरन बढ़ गई। सर्द हवाओं के बहने से लोगों को परेशानी हो रही है। लोग गर्म कपड़े पहनकर निकल रहे हैं। बीकानेर में भी जहां सर्दी का असर काफी होने लगा है, वहीं कोहरे ने शहर के अंदरूनी और बाहरी दोनों ही इलाकों को अपने आगोश में ले लिया है। हर जगह कोहरा छाया और थोड़ी दूर का मंजर भी साफ नजर नहीं आता। सड़कों पर वाहन भी बहुत कम दिखाई दे रहा है। वहीं मजबूरी में निकलने वाले वाहन चालकों की बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सीकर में सर्दी का असर। सीकर जिले में पश्चिमी विक्षोभ के असर के बाद आज सुबह जिले के फतेहपुर, श्रीमाधोपुर, खाटू श्यामजी कस्बे सहित सीकर के आसपास के ग्रामीण क्षेत्र में आंशिक बूंदाबांदी के कारण चारों तरफ घना कोहरा छाया रहा। आसमान में छाए कोहरे की वजह से लोगों को सर्दी का सामना भी करना पड़ा, तो वहीं कोहरे की वजह से न्यूनतम तापमान में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई। आज का तापमान न्यूनतम 11.5 डिग्री दर्ज किया गया। झुंझुनू में बदले मौसम के मिजाज के बाद सर्दी ने अपने तीखे तेवर दिखाने शुरू कर दिए। बदले मौसम के मिजाज के बाद बीते तीन दिनों से अलसुबह कोहरे का असर देखा जा रहा है। ग्रामीण अंचल में कोहरे की वजह से जनजीवन प्रभावित है। वाहन चालकों को घने कोहरे के कारण दिन में ही वाहनों की हेडलाइट जलाकर अपना सफर तय करना पड़ रहा है।